चंद्रशेखर आजाद भी आखिरकार चुनाव में उतर ही गए। उन्होंने अपनी सीट गोरखपुर से कंफर्म कर दी है। उन्होंने कहा है कि अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को हराना कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि इसके लिए मैंने छोटे-छोटे दलों को अपनी ताकत बनाना शुरू कर दिया है। इसके साथ ही उन्होंने अखिलेश यादव का धन्यवाद भी दिया। उन्होंने कहा कि आज अखिलेश यादव की वजह से मैं इस मुकाम पर पहुंचने वाला हूं कि मुझे किसी की सहारे की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं समाजवादी पार्टी से जुड़ता या गठबंधन करता तो शायद मेरे ऊपर समाजवादी पार्टी का एक लेबल लग जाता, लेकिन आज मैं अकेले हूं और इन छोटी-छोटी पार्टियों को सहारा बनाकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को हराने का काम करूंगा।
पूरा उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव है। अब से दो दिन पहले मेरठ में हमने एक गठबंधन का ऐलान किया था और जैसे वो गठबंधन की सूचना आगे बढ़ी तो बाकी साथियों को भी ये विश्वास हुआ कि अब सामाजिक न्याय का जो मोर्चा बना है उस मोर्चे में हम लोग भी शामिल होके और अपने साथियों के साथ खड़े होके इस आंदोलन को आगे बढ़ा सकते हैं। और आज सामाजिक परिवर्तन मोर्चा जो है इस नाम से अपने सभी साथियों को स-, को साथ लेके हमने ये गठबंधन बनाया है। मैं इसमें जो पार्टियां प्रमुख रूप से शामिल हुई हैं, क्योंकि उन सबके नाम लेने बहुत ज़रूरी है, तो मैं इसकी सूचना आपके माध्यम से दे रहा हूं। मैं एक बात और बता दूं कि भाई अब समुद्र में नहीं कूदना है, छोटे-छोटी नदियों को इकट्ठा करके समुद्र बनना है। तो बड़े दलों से गठबंधन के अनुभव बहुत ख़राब थे, लेकिन हम जैसे सताए गए लोग जिनको धोखा मिला है उनसे गठबंधन के जो अनुभव है बहुत अच्छे होने जा रहे हैं, क्योंकि ये सब लोग बेचारे सत्ता परिवर्तन की लड़ाई लड़ रहे हैं, ना कि व्यक्तिगत लड़ाई लड़ रहे हैं कि उनको मुख्यमंत्री बनना है। तो इसलिए लोकतंत्र सुरक्षा पार्टी, आजाद समाज पार्टी, भारतीय वीर दल, न्याय पार्टी, पिछड़ा समाज party, Delhi democratic alliance, Samyak party, Sarvajan Lok Shakti party, Harit Kranti party, Mazdoor Kisan union party, Vanchit Samaj Insaf party, Pathik Janshakti party, Akhil Bharatiya Garib party, Bharatiya Sarvodaya Kranti party, Rashtriya Krishak Dal, Indian National League, Rashtriya Janwadi socialist party, Bharatiya Sabka Dal, Akhil Bharatiya Garib party, Samdarshi Samaj party, Akhand Samaj party, Abhay Samaj party, welfare party of India, Bharatiya Jan Samman party, Nyay party, Muslim Majlis, Bharatiya Ekta Manch, वोटर पार्टी, राष्ट्रीय उदय पार्टी, किसान दल और गरीब स्वराज पार्टी, एक पार्टी जिनका मैंने जिक्र किया कि वो जब आ जाएंगे तभी मैं उनकी बात आप लोगों के बीच में रखूंगा। तो ये हमारा दल है, ये हमारा संयुक्त मोर्चा है जिसके जरिए हम उत्तर प्रदेश में विकल्प देंगे। अब
आजाद जी, ये जो मुस्लिम मजलिस पार्टी कही, ये आई, ये ओवैसी जी की पार्टी है या कोई और है?
ये लगभग तीस पार्टियां हैं। नहीं, मैं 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 अपनी बात पहले रख दूं, फिर आप सब लोग अपने सवाल रखना है। तो मैं आपकी जानकारी के लिए भी बता दूं कि ये उत्तर प्रदेश है और हमने जो गठबंधन बनाया है ये S C, S T, O B C, minority के लोगों का है। और इस गठबंधन का ये सब लोग वो लोग हैं जिनको नजरअंदाज तो किया गया, लेकिन इन्होंने ज़मीन पर काम किया है। जैसे बाबूराम पाल जी हमारे साथ हैं, ये भागीदारी संकल्प मोर्चा में थे, ये भी जो है आज हमारे साथ हैं। मैं किस कारणों से हैं वो बाबूराम पाल जी अपने आप बता देंगे। और हमारे साथ राजकुमार सैनी जी हैं, पूर्व एमपी, और बघेल साहब हैं और तमाम जो लोग हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा अब तो साथ में रहेंगे हम लोग, पूरा उत्तर प्रदेश घूमेंगे, इनकी सीटों पे जहाँ जहाँ लड़ेंगे वहाँ जाके इनको चुनाव लड़ाएंगे। और ये सब लोग मिलकर भी मुझे गोरखपुर लड़ाने आएंगे। गोरखपुर की तैयारी पूरी हो गई है। गोरखपुर में आज हमारी शाम में वर्चुअल मीटिंग है, जितने सारे बूथ हैं अगले तीन दिन में बूथ कमेटी आ जाएंगी पूरी तैयार होके, तो वर्चुअल मीटिंग है। और मैं इसी हफ्ते में, जो नया हफ्ता शुरू होगा उसी हफ्ते में गोरखपुर कूच करूंगा। तो जैसा मैंने आपको बताया कि भाई जनता को वोट देनी है और जनता को विकल्प की ज़रूरत है। जो पुराने दल में आप सभी की बात करूंगा, जो पुरानी पार्टी है वो सब सत्ता में रही और जनता ने उनको इसलिए बदला क्योंकि वो बुनियादी काम नहीं कर पाई। जनता ने पाँच साल के बाद ये महसूस किया कि भाई इन्होंने तो हमें ठगा है, अब इनकी ज़रूरत हमें नहीं है। तो दूसरी बात जो अति महत्वपूर्ण है कि हमने जो मैनिफेस्टो बनाया है तो इन साथियों के आने के बाद उसमें भी कुछ थोड़ा परिवर्तन करना पड़ेगा, क्योंकि इनके क्षेत्रों के मुद्दे भी उसमें जोड़ने पड़ेंगे। जैसे अनुदेशकों को नियमित करना पड़ेगा क्योंकि वो लंबे समय से इसकी मांग कर रहे हैं और हम इसकी इस मांग का समर्थन करते हैं। जैसे सफाई कर्मचारियों को ठेकेदारी सुविधा से निकाल के नियमित करना पड़ेगा जिससे वो भी आगे बढ़ सके। और आज ही मैंने महसूस किया और ये मुझे कम से कम 500 बच्चों का मैसेज आया कि आप भैया नौजवान हैं, युवाओं को, बेरोजगार युवाओं की परेशानी समझते हैं, हम पेपर देने आए हैं यहाँ चार चार पाँच पाँच जिले छोड़ के, और कभी पेपर लीक हो जाता है, कभी किसी कागज़ की वजह से नहीं घुसने देते, कभी और समस्या है। तो हमने तय किया है कि Azad Samaj Party के, के साथ जो संयुक्त गठबंधन ये बना है, हमें जब हमारी सरकार बनेगी तो हम पेपर की व्यवस्था एक ज़िले से दूसरे ज़िले में करेंगे, ना कि दस ज़िले छोड़ के, जिससे युवाओं पे ये बोझ ना पड़े। और जैसे हमने पहले बताया कि टोल फ्री करेंगे, क्योंकि हम सेस भी देते हैं और रोड टैक्स भी देते हैं। उसके बाद अगर हम ये टोल टैक्स भी देंगे तो इससे गरीबों को बड़ी परेशानी होती है। दो भी अगर फास्ट टैग ना हो तो दुगने पैसे दो, और अगर आप एक बार पूछ लोगे तो मारपीट हो जाएगी। ये उत्तर प्रदेश का शासन है। तो मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमने जो मांग रखी है, हमारे सभी साथियों की मांग थी, क्योंकि मुद्दों आधारित जो है ये गठबंधन है कि सबके लिए समान शिक्षा, चाहे वो टेक्निकल हो, चाहे वो प्रोफेशनल हो और चाहे वो एकेडमिक हो, चाहे वो किसी जाति वर्ग के लोग हों, सबके लिए बच्चों के, जिससे कि पैसे कमी के कारण किसी गरीब के सपने ना कुचले जाए, उसको भी आगे बढ़ने का अधिकार मिले और सबके लिए फ्री हेल्थ जब नेताओं को मिल सकती है, जब अधिकारियों को मिल सकती है, तो आम आदमी को भी, क्योंकि जब कोई अपना खोता है तब उसको एहसास होता है, हमने तो खोया है। तो कोई व्यक्ति अपने पिता को, बहन को, माँ को, अपनी पत्नी को, अपनी, अपने बच्चे को इसलिए ना खो दे कि उसकी जेब में इलाज के लिए पैसे ना हो। तो बुनियादी काम इन चीज़ों पे करना है, जिससे आज भी लोकतंत्र के इकहत्तर बहत्तर साल भी आम जनमानस अछूता है। और अगर वो नेताओं को के घोषणा पत्र के बाद पाँच साल बाद उनसे पूछे तो नेता कहते हैं कि जा दोबारा वोट मत देना। तो मैं समझता हूँ इस तरह की डेमोक्रेसी जहाँ जनता वोट देने के बाद ठगा महसूस करे, ये पूरे देश में भी चल रही है और उत्तर प्रदेश में इसके खिलाफ ही हमारा ये आंदोलन है। और ये मोर्चा सिर्फ बाईस के लिए नहीं, इस मोर्चे को हम और तैयार करके हम इसको 2024 तक लेके जाएंगे और 2024 में भी इसी मोर्चे के जरिए मिलकर लड़ेंगे। और उत्तर प्रदेश में एक नया राजनीतिक समीकरण जो है, जिसमें कश्यप समाज के लोग हैं, निषाद समाज के लोग हैं, पटेल समाज के लोग हैं, यादव समाज के लोग हैं, जिसमें प्रजापति, पाल, चौहान, विश्वकर्मा, ये सोनकर, सैनी, गुजर, जाट, ये तमाम जो जातियां जिनका वोट बड़े पैमाने पे गांव क्षेत्र में है, जो तय करती है कि सरकार किसकी बनेगी, अब उन्हीं जातियों को जोड़ के एक जातियों का समूह बनाया कि भाईचारा बने और इसके जरिए आम जनमानस के काम और अच्छे लोगों को मौका मिले। क्योंकि आज तो राजतंत्र और ये राजनीति ऐसी हो गई है कि बेटा जो है ना, आप हर पार्टी में चेक कर लो, पिताजी एमपी हैं तो बेटा भी विधायक बनेगा, टिकट नहीं मिलेगा तो पार्टी छोड़ देंगे। और एक पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही, तो नए लोग जो काम करना चाहते हैं, जिनके अंदर दृढ़ संकल्प है, इच्छा शक्ति है परिवर्तन करने की और एकता बनाने की, उनको मौका कैसे मिलेगा? तो इसलिए इस बैनर से भी गैर विवादित और जो जिन पे क्रिमिनल केस ना ऐसे लोगों को हम लोग लड़ाने का काम करेंगे। और आपने हमें सुना, समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
देवेंद्र प्रताप सिंह, Prabhasakshi, लखनऊ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।